BLW यानी कि banaras locomotive works Varanasi में अगर आपने Registration करने के लिए सोचा है या आपने Registration कर लिया है और आप लॉगिन करके आवेदन फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो कंट्रोल नंबर है वो आपको नहीं मिल रहा है, आप उसे भूल चुके हैं, तो कैसे आप उसे दोबारा से प्राप्त करेंगे, इस वीडियो में हम आपको यही प्रोसेस दिखाएंगे। यहाँ पे आपको बटन भी मिल जाता है फॉरगेट कंट्रोल नंबर का, इस पर क्लिक करके अपने कंट्रोल नंबर को प्राप्त करेंगे, दोबारा से आप जान सकते हैं। और इसके बाद आप यहाँ साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने कंट्रोल नंबर और मोबाइल नंबर के द्वारा लॉगिन करके फॉर्म को कंप्लीट सबमिट कर सकते हैं। ये कंट्रोल नंबर आपका जब रिजल्ट जारी होगा तब भी आपको चाहिए वेरिफिकेशन के लिए कि आपका इसमें सिलेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है। तो ये आपके कंट्रोल नंबर बिल्कुल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो कैसे आप इसे दोबारा से प्राप्त करेंगे इसके बारे में हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आना है जिसका लिंक हमने ऑलरेडी नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ फॉरगेट कंट्रोल नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपने इसमें आवेदन नहीं किया है तो मैंने इस पर आवेदन करने का प्रोसेस दिखाया है। दसवीं प्लस आईटीआई दोनों पर अलग-अलग वीडियो बनाए हैं कि दसवीं से आप कैसे अप्लाई करेंगे और आईटीआई से आप कैसे आवेदन फॉर्म को अप्लाई करेंगे। दोनों वीडियो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे फॉरगेट करने का प्रोसेस देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे अपने बोर्ड का नाम सेलेक्ट करेंगे कि आप किस बोर्ड से क्वालिफाइड किए हुए हैं। इसके बाद नीचे अपना पासिंग ईयर यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे कि आप किस साल में पास हुए हैं एंड यहाँ पे रोल नंबर आपको लिखना पड़ेगा। इसके बाद गेट कंट्रोल नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे मैसेज मिलेगा कि आपके जो कंट्रोल नंबर है यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा। नीचे आपको Registration नंबर भी मिल जाएगा कि ये आपकी Registration नंबर है। इसके द्वारा आप अपने मोबाइल नंबर और कंट्रोल नंबर के द्वारा लॉगिन करके अपने एप्लीकेशन फॉर्म को आप फिर से फिलअप कर सकते हैं या जो भी डिटेल्स है या अपने एप्लीकेशन फॉर्म को दोबारा से प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। तो ये प्रोसेस है गाइस कंट्रोल नंबर को कैसे फॉरगेट किया जाएगा। फिलहाल गाइस वीडियो में यही जानकारी हम आपको दिखाने वाले थे। पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, कोई सवाल आता है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।